नमस्कार दोस्तों, InFocus Civil Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग डेली बेसिस पर RO/ARO परीक्षा के लिए हिंदी की तैयारी कर रहे हैं, जो कि न केवल आपकी RO/ARO के लिए ही बल्कि पीसीएस और बीईओ परीक्षा के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ना इसमें हम लोग प्री को कवर करते हैं बल्कि मेंस को भी साथ-साथ में ही लेकर चलते हैं। इस क्रम में हमारे 5 से 6 वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग जिन बातों को डिस्कस करने वाले हैं वो सारी चीज़ें आपके बगल की स्क्रीन में दिख रही हैं। और चलिए एक एक करके हम लोग इसको शुरू करते हैं। सबसे पहली बात कि जो ऐसे कोटेशन है या इसको आप लोग मेंस के प्रश्नों में भी यूज कर सकते हैं। इसमें देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कोटेशन है जो कि स्पेशली आपके जो राजनीतिक क्षेत्र से संबंधित उत्तर हो सकते हैं या ऐसे हो सकता है, उसमें आप लोग इसको कोट कर सकते हैं। वो ये है कि भारत वो देश है जहां जिंदा आदमी वोट है और मरा हुआ आदमी मुद्दा। अब देखिए ये आ, किसने कहा है ये तो हमें नहीं पता चलता है, अज्ञात है ये, परंतु यहाँ पर अच्छा एक बात मैं आपको और क्लियर कर दूं, जहाँ पर हमें नहीं पता होता है कि कवि या लेखक का क्या नाम है, वहाँ पे आप अज्ञात ना लिखिए। कई लोग क्या करते हैं कि वो निबंध मैंने जब चेक किया तो पाया कि वो निबंध वो कोटेशन लिख के और फिर उसको अज्ञात लिख देते हैं, वो गलत स्थिति है। वहाँ पे आप ऐसे कर सकते हैं किसी ने ऐसा कहा है, किसी ने सच ही कहा है, किसी मतलब एक यह भी विचार है कि ऐसे करके कुछ भी उसको बना सकते हैं, पर अज्ञात ना लिखिए, वो गलत माना जाता है। ठीक है, चलिए इसमें वैसे जो ये आज की कोटेशन है ये तो वैसे बहुत ही सिंपल शब्दों में है तो सारी चीज़ें आसानी से समझ में भी आ रही हैं, परंतु फिर भी इसका जो संदर्भ है वो ये है कि यहाँ पे लिखा भी हुआ है मूल्य विहीन राजनीति या संवेदनहीन राजनीति, यानी ऐसी राजनीति जिसमें संवेदनाओं की कमी है, जिसमें इमोशंस की कमी है और जो मतलब मूल्य या वैल्यूज से हट के है, वैल्यूज उसमें कहीं है ही नहीं। मतलब आप देखते होंगे जब भी कहीं ऐसी दुर्घटना होती होगी तो वहाँ पे तमाम राजनेता लोग पहुँचते हैं और वो किस मकसद से पहुँचते हैं वो लगभग जो है जो मकसद होता है, यानी जैसे वहाँ पर जो लेखक का ऐसा कहना है कि वहाँ पर जिंदा आदमी, वहाँ पे जो अगर वो लोग दौरे पे जाते हैं तो वहाँ पर जो मर मरा हुआ आदमी रहता है वो उनके लिए एक मुद्दा हो जाता है, वो एक इश्यू हो जाता है जिस पर कि सभी राजनेता और सभी पार्टी के दल के नेता जो है वहाँ पर जाते ही जाते हैं। और अगर वहाँ पर उसी के साथ ही जो वहाँ पे लोग उपस्थित रहते हैं उनमें भी वो अपनी संवेदनाएं इस वजह से ही प्र, प्रकट करते हैं क्योंकि उनको आगे वोट लेना है, ऐसा लेखक का मानना है। और ये कितना सही है कितना गलत उस पर मेरी कोई टिप्पणी नहीं है, लेखक का कहना है। ठीक है, तो इसको आप लोग अपने आंसर्स में कोट कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, और स्पेशली जब संवेदनहीन राजनीति का कुछ ऐसा आए तब आप लोग ये कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए निबंध में कोई ऐसा टॉपिक आ रहा है जहाँ पे आपको ये लिखना है कि आजकल की राजनीति जो है मूल्यों के स्तर पर बहुत ज़्यादा गिर चुकी है, हमें ऐसा देखने को मिलता है कि महाभोज जैसे एक उपन्यास है तो उसका भी आप संदर्भ ले सकते हैं कि महाभोज में भी जैसे हमने देखा कि एक व्यक्ति की मृत्यु जो है वो इतना बड़ा मुद्दा हो गई कि पूरी सारी पॉलिटिकल पार्टीज उसी के इर्द गिर्द जो है घूमने लगी और पूरा उसके बाद जो है आप देख सकते हैं कि मतलब पूरा उस पर उपन्यास लिख गया।
ठीक है, तो इसी तरह से आप ऐसी कई एक कविताएं भी लिखी गई हैं। ये दरअसल एक कांड हुआ था, उसी पे बेस्ड ये उपन्यास था, जो कि शायद बिहार या झारखंड का बेलछी कांड शायद बोलते हैं, उस पर बेस्ड था ये महाभोज का उपन्यास। उसी पे नागार्जुन ने भी अपनी एक कविता लिखी थी, हरिजन गाथा करके शायद। तो ये जो है आप ये समझिए कि कोई भी ऐसा मुद्दा होता है उसको नेता लोग जो है अपना भुनाने की कोशिश करते हैं, ऐसा लेखक का मानना है। ऐसी कहीं पे भी संदर्भ आए तो आप वहां पर इसको कोट कर सकते हैं और महाभोज उपन्यास को कोट कर सकते हैं या नागार्जुन की हरिजन गाथा की दो तीन पंक्तियां, या केवल इतना भी लिख सकते हैं कि नागार्जुन की हरिजन गाथा में भी उन्होंने इसी प्रकार का वर्णन किया है, जहां पर वो ये दर्शाते हैं कि राजनेताओं में मूल्यों की कमी है या फिर संवेदनाओं की कमी है। ऐसा करके कुछ भी आप एक अधिकांश राजनेताओं जरूर लिख दीजिएगा, उसमें यह संदर्भ ना जाए कि आप सारे को एक में समेट रहे हैं, मतलब एक उसका ये संदर्भ जाए कि अभी के जो है वो तो बहुत अच्छे वाले हैं, लेकिन हम उनकी बात कर रहे हैं ज़्यादातर है, वो ज़्यादातर में कौन है और कौन छूट गए हैं वो अपने पे कोई नहीं लेगा। तो इस तरीके से आप जो है उससे बच भी जाएंगे, बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल भी नहीं होगा स्टेटमेंट, और वो एक समाज या राजनीति की सच्चाई को भी बयां करेगा। तो चलिए अगले हम लोग टॉपिक पे चलते हैं, वो है अशुद्ध और शुद्ध। तो देखिए शुद्ध और अशुद्ध में देखेंगे तो एक सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण जो कई कई बार एग्जाम में पूछा गया है, मतलब कितनी बार पूछा गया है बताना भी मुश्किल है, वो है कवयित्री। और कवयित्री जो है वो दरअसल वहां पे ये ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। अब यहां पर देखिए कि ये कवि हम लोग लिखते हैं, कवि लिखते हैं तो फिर ऐसे लिखते हैं, लेकिन जब भी इसमें यत्री लगाना होगा यानी इसका स्त्रीलिंग करना होगा तो फिर ये वाली मात्रा इसको हटा देते हैं, तो ये ये वाला सही हो जाता है। ये ये अभी आप लोगों को देख के लग रहा होगा कि ये तो मतलब कॉमन है, तो बहुत बार पूछा गया, हमें याद ही है, पर विश्वास मानिए जब भी ये पेपर में आता है तो कई कई लोग इसको गलत करके आते हैं। तो इसलिए कोई भी चीज़ को आप बहुत हल्के में ना लें कि कई बार पूछा गया है तो इसलिए हमसे तो गलत नहीं होगा, होता है, बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। कालिदास अगला है हमारा वर्ड कालिदास। तो कालिदास जो है बोलने में हम लोग कालिदास ही बोलते हैं ये, पर यहाँ पे ये गलत है, यहाँ पे बड़ा ई की मात्रा नहीं होगी बल्कि कालिदास होता है ये, ठीक है। तो ये कालिदास हो जाएगा, जैसा कि आप लोगों को इधर दिख भी रहा है, तो कालिदास हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक शब्द है कुंवर, कुंवर साहब बोलते हैं, कुंवर साहब, तो उसको हम लोग लिख देते हैं कुंवर, कुंवर लिख देते हैं, ये गलत है, ये यहाँ पर दरअसल कुंवर होगा। एक चीज और ध्यान रखिएगा कि ये कुंवर में ये वाला चंद्र बिंदु नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा क्योंकि इधर नीचे मात्रा है तो इसलिए केवल बिंदु ही होगा, तो ये कुंवर हो जाएगा, ठीक है।
कुंवर। अब देखिए यहाँ पे चूंकि ये ऊपर बिंदी है इस वजह से इसका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो कुंवर टाइप में ही हो जाता है, तो यहाँ पे इसलिए लोग गलती से इसमें वा लगा देते हैं, जबकि वा नहीं आ ही होगा, कुंवर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला जो है वो तद्भव तत्सम में हम लोग आते हैं। तद्भव तत्सम में देखिए तो सरसों आपका सबसे पहला आता है कि सरसों, सरसों भी पूछा जा चुका है और सरसों का मतलब इसका जो होता है वो सरसप होता है, ठीक है। सरसों का तत्सम होगा सरसप, लेकिन लिखा कैसे जाएगा ये भी आप लोग देख लीजिए, क्योंकि उसमें कई बार ऑप्शन में उसमें कई बार वो लोग ऑप्शन में जो है ऐसे वर्ड दे देते हैं जो कि आपको कंफ्यूज करें, तो इसलिए आप ऐसे देख सकते हैं सरसप ऐसे लिखा जाएगा, सा और फिर ये वाला सा होगा, ठीक है। अब उसमें वो लोग ऑप्शन में दे दे सरसप, तो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, तो ये भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। उसी के साथ ही देखें तो सतसई, सतसई जो है वो दरअसल एक आ, आप कह सकते हैं जैसे बिहारी सतसई होता है कि मतलब 700 दोहों का एक संग्रह करना, एक बुक के रूप में उसको निकालना, सतसई उसको बोलते हैं, यानी 700 दोहों का संग्रह। आपका बिहारी ने जैसे लिखा था, बिहारी लाल एक बहुत फेमस कवि हुए थे मध्यकाल के, रीतिकाल के हम कहेंगे, तो रीतिकालीन कवियों में बिहारी का एक अलग ही स्थान है और उन्होंने ही लिखा था बिहारी सतसई, और महज 700 दोहों के आधार पर वो इतने ज़्यादा जो है फेमस हो गए कि मतलब गागर में सागर कहा जाता है उनका दोहे। खैर वो हमारा अभी टॉपिक नहीं है, टॉपिक ये है सतसई, और इसको जो इसका तत्सम जहाँ से लिया गया है वो है सत सप्तशती, ठीक है, सप्तशती। इसमें आपका देखिए एग्जैक्ट ये क्लियर भी हो जा रहा है, सप्त मतलब सात और सती मतलब सौ, तो इसमें आपका ये और भी क्लियर हो जा रहा है। आप जैसे दुर्गा सप्त सप्तशती देखते होंगे, दुर्गा सप्तशती लोग पढ़ते हैं, तो वैसे ही जो है बिहारी सतसई या दुर्गा सप्तशती, ये सप्तशती का मतलब सतसई हो गया। उसके बाद देखिए एक वर्ड है मोती, आ चुका है, पहले पूछा जा चुका है। मोती का होता है मौक्तिक, तो मौक्तिक जो है वो मौक्तिक से ये सरल होते होते मोती बन गया, ठीक है। मौक्तिक बोलने में टफ था तो उसको आसान करते करते वो संस्कृत का वर्ड उससे उद्भव होते होते ये मोती वर्ड हो गया। उसके बाद देखें कि वाक्यांश के लिए एक शब्द पे हम लोग आते हैं। वाक्यांश के लिए एक शब्द की बात करें तो देखिए सबसे पहला तो होता है दूसरों के दोष खोजने वाला। कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने आंखों में तो कोई भी अगर मतलब गलतियां हो, अपने आंखों में कोई एक बड़ी सी शहतीर भी पड़ी हो उसको नहीं देखते। शहतीर मतलब बहुत मोटा कोई जो वृक्ष का लट्ठा या टुकड़ा है उसको बोलते हैं। तो अगर अपने आंखों की वो कोई भी शहतीर नहीं देखते हैं, परंतु दूसरों के आंखों के तिनके भी झांक लेते हैं, तो वह यह भी एक कोटेशन है, इसको भी आप लोग कहीं पे भी प्रयोग कर सकते हैं।
और फिलहाल देखिए कि दूसरों के दोष खोजने वाला, यानी छोटी छोटी गलतियां खोजने वाला, दूसरों में ही इंटरेस्ट लेने वाला, उसको बोलते हैं छिद्रान्वेषी। ठीक है, यानी दूसरों के जो छोटे छोटे छिद्रों उनको भी उन पर नज़र रखने वाला और उसको छिद्रान्वेषी, यानी उनमें कोई ना कोई कमियां ढूंढते रहने वाला, छिद्रों का अन्वेषण करते रहने वाला। मान लीजिए कि कोई अगर पेंटिंग बनी है तो उसमें क्या क्या कमियां रह गई हैं। जैसे एक लोंजाइनस जो है फ्रेंच दार्शनिक हुए हैं, उन्होंने कहा भी है कि कोई भी कृति जो है वो हंड्रेड परसेंट त्रुटि रहित नहीं हो सकती है। ठीक है, कोई भी कृति शत प्रतिशत दोष रहित नहीं हो सकती है। तो जब भी आप ऐसा कुछ एग्जाम्पल लें, जब भी मान लीजिए आप किसी नेता या फिर मान लीजिए जैसे नेहरू का ही कुछ संदर्भ चला और वहाँ पर जो है उनसे कुछ एक ऐतिहासिक भूलें हुई हैं, ये सच है, परंतु उनके सारे महान कार्यों को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं उस एक छोटी सी गलती की वजह से। तो ऐसी जगहों पे आप इस प्रकार के कोटेशंस यूज कर सकते हैं कि जैसा कि फ्रेंच फिलोसफर लोंजाइनस ने भी कहा है कि कोई भी कृति सौ प्रतिशत दोष रहित नहीं हो सकती हैं, उनमें कुछ ना कुछ छिद्रों का रह जाना स्वाभाविक है। ये उनकी पूरी कोटेशंस थी। और तो वैसे ही हमें जो है मतलब ये कोटेशन बस ऐसे छिद्र से ही वो संदर्भ आ गया तो इसलिए आप लोगों को बता दिया। तो इसको भी आप लोग अपने ऐसे वगैरह में यूज कर सकते हैं, आंसर्स में यूज कर सकते हैं। फिलहाल देखिए कि ये जो छिद्रान्वेषी मतलब जो कोई भी चीज़ में छोटे छोटे छिद्रों का अन्वेषण करता हो, उसमें गलतियां खोजता हो, तो दूसरों के दोष खोजने वाला उसको छिद्रान्वेषी कहते हैं। भूमि से जन्म लेने वाला भूमिज, तो भूमिज जो है, भूमिज का मतलब जन्म, आपको हमने एक दो दिन पहले भी पढ़ाया था जब अंत्यज वर्ड आ रहा था या अग्रज वर्ड आ रहा था, जन्म लेने वाला जो है उसका मतलब होता है, उसमें जैसे ज जिसमें भी अंत में लगा होता है वो जन्म लेने से ही संबंधित माना जाता है उसको। तो भूमि से जन्म लेने वाला तो उसका हो जाएगा भूमिज, जैसा कि यहाँ पे आपको दिख भी रहा है। उसके बाद देखिए अगला जो है वो है जिसकी गहराई नापी जा सके। जिसकी गहराई नापी जा सके उसको बोलते हैं थाह, और जिसकी नहीं नापी जा सकती उसको बोलते हैं अथाह। तो इससे आपका एक ये भी समझ में आता है कि थाह का आपका जो ऑपोजिट होता है वो हो जाएगा अथाह। थाह का ऑपोजिट जो है वो अथाह हो जाएगा। तो जिसकी गहराई ना नापी जा सके वो अथाह, और जिसकी गहराई नापी जा सके वो थाह। उसके बाद देखिए कि शब्द और विलोम शब्द में आते हैं हम लोग, तो अकारादि, अकारादि का विलोम शब्द हो जाएगा अकारांत। ठीक है, और अकारांत मतलब जिसकी अंत में जो है आ की ध्वनि हो, आकार की ध्वनि हो, उसको अकारांत बोलते हैं। और जिसके आदि में आ की ध्वनि हो, मतलब शुरुआत में आ की ध्वनि हो, उसको अकारादि। ठीक है, तो अकारादि का हो जाएगा अकारांत। अगला देखिए कि उन्मीलन, उन्मीलन का हो जाएगा निमीलन। ये एक अच्छा वर्ड है, इसको ध्यान रखिएगा।
उन्मीलन मतलब होता है कि जैसे खिला हुआ टाइप, खिला हुआ उन्मीलन हो गया, और निमीलन का मतलब कि जैसे मुरझाया हुआ या ना खिला हुआ हो तो उसको निमीलन बोलते हैं। ये आप लोग इसलिए भी याद करना जरूरी है क्योंकि एक तो ये पूछा भी जा चुका है और दूसरी बात ये उन्मूलन से मिलता जुलता है। ध्यान रखिएगा, दो वर्ड हैं, आपको इधर दिख भी रहा होगा ऊपर नीचे, इसीलिए मैंने जानबूझ के इसको ऊपर नीचे ही लिखा है ताकि आप लोगों को समझ में आए। उन्मूलन, उन्मूलन का मतलब होता है उखाड़ देना, जैसे कि आपका गरीबी उन्मूलन प्रोग्राम जो चलाया जाता है, पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम या इरेडिकेशन प्रोग्राम, तो गरीबी उन्मूलन का मतलब उन्मूलन मतलब जड़ से उखाड़ देना, ठीक है। और रोपण, उसका उल्टा हो जाएगा रोपण, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख भी रहा है कि उन्मूलन का उल्टा हो जाएगा रोपण, और उन्मीलन, उन्मीलन का उल्टा हो जाएगा निमीलन। तो ये दोनों में डिफरेंस आप लोगों को खास तौर पे ध्यान रखना है। दोनों ही पूछे जा चुके हैं, लेकिन जो उन्मूलन और रोपण वाला है ये काफी बार पूछा जा चुका है, ठीक है। उसके बाद आते हैं पर्यायवाची पर। पर्यायवाची में जो सबसे महत्वपूर्ण है वही हम कवर करा रहे हैं इसमें। और ऐस मतलब जैसे अब मान लीजिए दास का है या तरंग का है तो इसके कई सारे भी हैं, लेकिन जो सबसे महत्वपूर्ण है केवल उनको ही हम लोग देख रहे हैं। और इसमें देखिए कि बहुत ज़्यादा हम लोग के पास याद करने की वैसे भी गुंजाइश नहीं रहती है, तो हम लोग उन्हीं पर ध्यान दें जो अक्सर पूछे जाते हैं और जिनके पूछे जाने की संभावना भी रहती है बनी हुई। इसमें देखिए सबसे पहला जो है वो है घोड़ा। घोड़े में देखिए कि इसका जो सैंधव, सैंधव जो है वो दरअसल सैंधव हो गया, रविसुत हो गया। रविसुत, रवि की आपकी सवारी जो है, जैसे सूरज की जो सवारी है वो घोड़े पर होती है, ऐसा मान्यता है, तो उसमें रविसुत हो गया। बाज, बाज का मतलब भी घोड़ा होता है। तुरंग, हय, घोटक, ये दरअसल घोड़ा आप लोग बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, तो ये कई लोगों को ये पूरा रटा भी होता है। वैसे देखिए सैंधव, रविसुत, बाज, हय, घोटक, तुरंग, ये सभी जो है ये घोड़े के पर्यायवाची हैं। और आप लोग कमेंट में बताइएगा घोड़े का तत्सम शब्द क्या होता है, एग्जाम में पूछा गया और अभी हमारे ख्याल से एक या दो वर्ष पहले का ही जो आरओ का एग्जाम था उसमें पूछा गया था ये, तो शायद 2021 की बात हो। तो उसमें आप ये समझिए कि घोड़े का जो पर्यायवाची है उसमें सैंधव, रविसुत, बाज, तुरंग, हय, घोटक, ये जो है आपके घोड़े के पर्यायवाची है। दास, दास में देखिए तो परिकर, भृत्य, अनुचर, अनुचर, परिकर, ये अभी कुछ दिनों पहले ही हुआ था। अनुचर, परिकर और भृत्य, ये तीनों जो है आपके दास के पर्यायवाची हैं। और साथ ही साथ तरंग, तरंग का देखते हैं तो तरंग का ऊर्मी और वीची, ठीक है। ऊर्मी, ऊर्मी भी तरंग को बोलते हैं, और वीची, वीच भी जो है तरंग को आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि बीच पे जैसे काफ़ी सारी वेव्स दिखती हैं, तो उर्मी का उर्मी और वीची तरंग, ठीक है। उसके बाद देखिए कि मुहावरे और लोकोक्तियां पर हम लोग आते हैं। तो मुहावरे और लोकोक्तियां में अगर देखें तो आज जो हमें अध्ययन करना है वो ये है कि दिन में तारे दिखाई देना। सबसे पहला कि दिन में तारे दिखाई देना मतलब बहुत अधिक कष्ट का अनुभव होना, यानी कि वो इतना मतलब उसको वो परेशान है कि वो दिन में भी उसको तारे दिखाई पड़ रहे हैं, मतलब बहुत कष्ट का अनुभव हो रहा है। हारे को हरिनाम, हारे को हरिनाम का मतलब कि जैसे जो भी एक अंतिम सहारा के रूप में आदमी भगवान को याद करता है, तो यानी कि उसी में कहा जा रहा है कि हारे को हरिनाम, यानी कि कोई भी अंतिम सहारा अगर कोई है तो उसके लिए ये प्रयोग किया जाता है कि जैसे हारे को भगवान मिलते हैं तो वैसे ही कोई भी अंतिम सहारा। उसी प्रकार से सांप सूंघ जाना, तो सांप सूंघ जाना ये भी जो है इसका मतलब होता है कि एकदम चुप हो जाना। मतलब जैसे मान लीजिए कि आप अपने दोस्त से, कोई दोस्त आपका आपसे पैसे मांग दे तो आपको एकदम सांप सूंघ जाता है, आपको समझ में नहीं आता है क्या करें हम, तो वैसे ही सांप सूंघ जाना मतलब एकदम चुप हो जाना, शांत हो जाना, वो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रशासनिक शब्दावली आपके मेंस परीक्षा के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें अगर हम लोग देखते हैं तो जो सबसे पहला शब्द है वो है कॉन्फिस्केट। कॉन्फिस्केट स्पेलिंग भी आप लोगों को याद रखनी है कॉन्फिस्केट की, और बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, आप लोगों को दिख रहा होगा इधर। तो कॉन्फिस्केट का मतलब होता है जब्त करना, कोई भी चीज को कब्जा कर लेना, अधिहरण करना। तो इसमें देखिए अधिहरण करना या जब्त करना, इन दोनों ही वर्ड को आप लिख सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए हिंदी में आए जब्त करना तो आपको याद रखना है कॉन्फिस्केट, और इंग्लिश में, हिंदी में ही अगर अधिहरण करना भी आए तो उसको भी आप कॉन्फिस्केट लिखेंगे। और कॉन्फिस्केट का मतलब जैसे मान लीजिए कि बैंक की कोई प्रॉपर्टी थी, आपने उसके प्रॉपर लोन नहीं चुका पाए, तो फिर वो आके अधिहरण कर लेगा आपकी उस संपत्ति को जिस पर लोन है, जिसके अगेंस्ट में, और आपने नहीं चुकाया है, या फिर उस पर कब्जा कर लेगा या उसको कॉन्फिस्केट कर लेगा, ठीक है। तो ये हो गया। दूसरा वर्ड हो गया डिबेंचर। डिबेंचर भी आपको पता है, डिबेंचर जो है जैसे शेयर्स होता है वैसे ही डिबेंचर भी होता है, जिसमें कि आ, मतलब डिबेंचर्स जो है कंपनी के क्रेडिटर्स कहे जाते हैं, जो दरअसल पैसे देते हैं कंपनी को और कंपनी उसके बदले में डिबेंचर्स इशू करती है। तो डिबेंचर्स को बोलते हैं ऋण पत्र। तो यानी कि ऋण पत्र जो है उस पर प्रॉपर इंटरेस्ट भी मिलता है डिबेंचर होल्डर को। तो डिबेंचर जो है ये हम लोग इकोनॉमिक्स में सारी चीज़ें पढ़ेंगे, डिबेंचर बोलते हैं ऋण पत्र को, ठीक है। उसके बाद अगला जो है वो डिफेमेशन है। डिफेमेशन केस बहुत सारे होते हैं, आप देखते होंगे नेता वेता लोग अक्सर जो है इसमें उलझे रहते हैं। तो डिफेमेशन का जो केस है वो मानहानि उसको बोलते हैं। मानहानि मतलब डिफेमेशन, मानहानि आप लोगों ने भी काफ़ी सुना होगा। तो मानहानि मतलब जैसे मान की हानि यानी सम्मान की हानि, यानी फेमस जो है तो उसके फेम की डी यानी फेम कम हो जाना, तो डिफेमेशन मानहानि इससे बन जाता है, ठीक है। तो आज का जो ये हमारा सेशन था उसमें आप लोगों ने इन सभी चीज़ों को देखा। धीरे धीरे हम लोग इस पर और आगे बढ़ रहे होंगे और इसके संख्या को भी बढ़ा रहे होंगे। उम्मीद है आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आ रहा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।